हे गाइस, देखो लगभग इसका इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो कंपनी के मालिक होते हैं मतलब प्रमोटर्स, वो खुद की कंपनी में हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं और वो भी छोटे-छोटे Penny stocks में। देखो मैं आपको बताने वाला हूँ कंपनी कितनी छोटी है, कंपनी में ऑपरेटर हैं क्या है, बहुत सारी चीज़ें हो सकती है, लेकिन प्रमोटर्स ने खुद ही माल खरीदा है, याद रखिएगा। तो मैं आपको वो बता रहा हूँ, मैं आपको पहले बता रहा हूँ कि कंपनी बहुत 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 ही छोटी रहेगी, इतनी छोटी रहेगी ना कि मतलब कोई कुछ कोई भी लोग पूरी कंपनी को खरीद सकते हैं, बड़ी बड़ी हिस्सेदारी भी खरीद सकते हैं, समझ लो इतनी छोटी कंपनी है, छोटी छोटी कंपनी है, तो इसीलिए मैंने वहाँ पर लिखा है Penny stocks, तो रिस्क भी बहुत ज़्यादा रहने वाला है। तो क्योंकि प्रमोटर्स ने माल खरीदा है इस वजह से मैं यहाँ पर आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि याद रखिएगा कि प्रमोटर्स तभी अपना माल खरीदते हैं अपनी कंपनी में जब कंपनी को काफ़ी बड़ा बेनिफिट होने वाला होता है या कंपनी में कुछ अच्छा होने वाला होता है, तभी प्रमोटर्स अपनी हिस्सेदारी बढ़ाते हैं। मैं आपको पहले बोल रहा हूँ कंपनी डूब मतलब कुछ भी हो सकता है, छोटी कंपनी है। पहली कंपनी Goldstone, यहाँ पर देख सकते हो टेक्नोलॉजी, आईटी सेक्टर की कंपनी है, ये आईटी सेक्टर की कंपनी है और लगभग 275 करोड़ का ही कंपनी का Market कैप है, केवल इतना ही है। सोच लो कंपनी बहुत छोटी छोटी बहुत छोटी छोटी प्रॉफिट कर रही है और कंपनी के प्रमोटर्स ने 35% हिस्सेदारी बढ़ाया है। कितना? 35% का मतलब समझते हो, बहुत बड़ी चीज़ हो गई भाई यहाँ पर पब्लिक से। मतलब अभी देखोगे पिछले एक साल में कंपनी ने लगभग 700 से भी ज़्यादा रिटर्न दिया है, 700% से भी ज़्यादा रिटर्न दिया, मतलब आपका पैसा 7 गुना, वो भी केवल एक साल में। तो ये वो पहली कंपनी है जो आईटी सेक्टर की कंपनी है। कंपनी ने पिछले क्वार्टर मतलब बोल सकते हैं सितंबर के आसपास कंपनी ने 1.5 करोड़ के आसपास कंपनी ने प्रॉफिट भी किया था। नेट प्रॉफिट देख सकते हो 1.82 मतलब 2 करोड़ के आसपास। कंपनी ने पहले इतना 2 करोड़ के आसपास कभी प्रॉफिट नहीं किया था और प्रमोटर्स ने दबा के इसी वजह से हिस्सेदारी बढ़ाई है, क्योंकि कंपनी ने काफ़ी अच्छा प्रॉफिट किया है इस वजह से। दूसरा कंपनी रहेगा यहाँ पर देख सकते हो मंगलम इंडस्ट्री, जहाँ पर प्रमोटर्स ने लगभग जो है 22% के आसपास हिस्सेदारी बढ़ाई है। फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है, यहाँ पर फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है और पिछले क्वार्टर में कंपनी जो है 0.11 करोड़ के आसपास प्रॉफिट किया था। पहले इससे पहले कंपनी केवल लॉस मेकिंग कंपनी थी। यहाँ पर कंपनी लोन देने के लिए काम करती है, इंटरेस्ट लेती है, इन्वेस्टमेंट वगैरह करती है, एसेट वगैरह खरीदती है। कंपनी किसके लिए काम करती है वो भी मैंने आपको बताया यहाँ। कंपनी का Market कैप अगर आप देखोगे तो लगभग 800 करोड़ से भी ज़्यादा कंपनी के पास 0.34 लगभग करोड़ का कैश है, फ्री कैश फ्लो है। प्रमोटर्स के पास 75% हिस्सेदारी है, मतलब प्रमोटर्स की पकड़ बहुत ही मजबूत है और केवल एट रुपीज़ के आसपास ये स्टॉक्स आपको देखने को मिला, जो कि लगभग ये दूसरा स्टॉक है यहाँ पर। याद रखिए मैं खरीदने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, कंपनी में प्रमोटर्स ने बहुत तेज़ी से हिस्सेदारी बढ़ाई है, इतनी तेज़ी से हिस्सेदारी बढ़ाई है जितना हम सोच नहीं सकते। 20%, 30%, 40%, 50% इतना ज़्यादा अगर हिस्सेदारी बढ़ाया जाएगा प्रमोटर्स की तरफ से, तब समझो कुछ ना कुछ ऐसा चीज़ है जो हमें मतलब शेयर होल्डर्स को नहीं पता है, समझ लो। तो खरीदने बेचने के लिए बात तो बाद में देखेंगे, ये केवल आपको नॉलेज और एजुकेशन पर्पस के लिए बताया जा रहा है कि प्रमोटर्स किस कदर गिरते बाजार में भी अपनी कंपनी में हिस्सेदारी खरीद रहे हैं। अगर प्रमोटर खुद ही अपनी माल बेच रहे हैं तो सोच सकते हैं कि हाँ कोई ना कोई झोल होगा, मतलब कोई ना कोई प्रॉब्लम होगा, इस वजह से प्रमोटर माल बेच के निकल जा रहे हैं।
लगभग तीसरी कंपनी रितेश प्रॉपर्टी जो कि टेक्सटाइल सेक्टर में काम करती है, वन थाउजेंड से भी बड़ा, मतलब वन थाउजेंड करोड़ से भी बड़ा इस कंपनी का Market कैप आपको देखने को मिल जाएगा। सेवेंटी परसेंट की हिस्सेदारी प्रमोटर्स के पास है, जिसमें से सेवनटीन परसेंट प्रमोटर्स ने हिस्सेदारी अभी अभी बढ़ाई है। अभी अभी सेवनटीन परसेंट हिस्सेदारी प्रमोटर्स ने बढ़ाई है। एक भी शेयर यहाँ पर प्लेज नहीं आपको देखने को मिलेगा। कंपनी ने पिछले क्वार्टर में थ्री करोड़ का प्रॉफिट किया था, मोर देन थ्री करोड़ का, और उससे भी पिछले क्वार्टर में कंपनी ने लगभग दस करोड़ का प्रॉफिट किया था। मतलब क्वार्टर एंड क्वार्टर कंपनी का प्रॉफिट भी बहुत ही ज़बरदस्त है चारों तरफ से। सोच लो, कंपनी के पास नेट कैश फ्लो भी काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिल जाएगा और लगभग पिछले एक साल में कंपनी ने लगभग जो है लगभग दो हज़ार परसेंट तक का रिटर्न दिया है। सोच लो, तो आप इसके ऊपर भी नज़र रख सकते हो कि जो कंपनी ने पिछले एक साल में दो हज़ार परसेंट का रिटर्न दिया है और लगभग प्रमोटर्स अभी भी इस प्राइस पे भी हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं, इस प्राइस पे भी हिस्सेदारी प्रमोटर्स बढ़ा रहे हैं, मतलब कुछ तो बड़ा हो सकता है। ने सर्च मारा कि प्रमोटर्स अगर अपनी हिस्सेदारी बढ़ाते हैं या खरीदते हैं तो फिर क्या होता है उससे, तो यहाँ पर देख सकते हो share holding in the stock, मतलब अगर ये बढ़ा रहे हैं तो लगभग पॉजिटिव फॉर द स्टॉक होता है, मतलब कुछ ना कुछ पॉजिटिव होता है। यहाँ पर देख सकते हो अगर प्रमोटर्स अपनी कंपनी में यहाँ पर अगर हिस्सेदारी बढ़ाते हैं तो इसका मतलब कुछ ना कुछ पॉजिटिव हो सकता है वो स्टॉक के लिए। हम्म, और ये मैं नहीं, ये गूगल खुद ही बोल रहा है, इस वजह से मैं आपको केवल बताने की कोशिश कर रहा हूँ बस। कॉफ़ी वाली कंपनी विंटेज कॉफ़ी आप देख सकते हो, सही है। तो लगभग यहाँ पर अगर आप देखो तो इसका Market कैप लगभग चार से पाँच सौ करोड़ का होने वाला है, फोर एटी नाइन करोड़ का होने वाला है। यहाँ पर प्रमोटर्स अगर देखोगे तो कितनी बड़ी हिस्सेदारी खरीदे हैं। प्रमोटर्स के पास देखो पहले कुछ था ही नहीं, पहले तो कुछ था ही नहीं, कंपनी के पास केवल सिक्स परसेंट था। सिक्स परसेंट से देखो सिक्सटी वन परसेंट कर लिया गया और सिक्सटी वन परसेंट सितंबर में किया गया था। अभी अगर दिसंबर में देखोगे तो लगभग सेवेंटी टू परसेंट किया गया है। मतलब प्रमोटर्स धीरे धीरे कुछ बड़ा हिस्सेदारी खरीद रहे हैं यहाँ पर। तो आजकल के डेट में कॉफ़ी वाले स्टॉक्स भी काफ़ी अच्छा रिटर्न देते हैं। पिछले एक महीने में देखो लॉस दिया है कंपनी ने, पिछले छः महीने में बाईस परसेंट का रिटर्न है क्योंकि कंसोलिडेट करा। पिछले एक साल में चार सौ परसेंट का रिटर्न है और पिछले लंबे समय में लगभग चार से पाँच सौ परसेंट तक का रिटर्न दिया है कंपनी ने। तो ये कंपनी ने लगभग कुछ था ही नहीं, केवल सिक्स परसेंट की हिस्सेदारी थी। अब देखो सेवेंटी फाइव परसेंट, मतलब कुछ तो बड़ा होने वाला है जो शेयर होल्डर्स को नहीं पता। सिक्स परसेंट से सेवेंटी फाइव परसेंट, मतलब सोच सकते हो ना, पूरी कंपनी को ही खरीद लिया जा रहा है यहाँ पर। कुछ तो ऐसा होने वाला है जो शेयर होल्डर्स को नहीं पता। आज ये स्टॉक नहीं दौड़ रहा, लेकिन कल के डेट में जब दौड़ना स्टार्ट करेगा तो हो सकता है कि कुछ बड़ा देखने को मिले। अडानी ग्रीन, अडानी ग्रीन के अंदर जो है खुद ही जो है प्रमोटर्स ने हिस्सेदारी बढ़ाई है, बोल सकते हो प्रमोटर्स ने हिस्सेदारी बढ़ाई है। और तब से पिछले यहाँ पर देखोगे तो पिछले छः महीने में पैसा लगभग वन ट्वेंटी परसेंट का रिटर्न है और लगभग एक महीने में फोर्टी फाइव परसेंट का रिटर्न है। तो जब प्रमोटर्स हिस्सेदारी बढ़ाते हैं तो क्या होता है आप देख सकते हो यहाँ पर। और भी है, जस्ट डायल कंपनी में भी बढ़ाया गया, तो है बहुत सारे। तो देखो मैं बस इतना ही बताना चाहता हूँ कि गिरते बाजार में भी बहुत सारे ऐसे प्रमोटर्स हैं जो अपनी कंपनी में और हिस्सेदारी खरीद रहे हैं, लेकिन यही गिरते बाजार में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो लगभग और माल बेच रहे हैं कि भाई और गिर जाएगा स्टॉक, लॉस हो जाएगा, बाजार और गिरने वाला, ये वो वैसा वैसा बहुत सारी चीज़ें। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा कि लॉन्ग टर्म में बाजार केवल प्रॉफिट देता है और कुछ नहीं, ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो। इसमें से बहुत सारे छोटे कंपनी थे, बहुत सारे छोटे कंपनी थे, तो मैं आपको बोलूँगा केवल आप देखो आपको कौन सा कैसा लग रहा है कैसा नहीं है, उसके बाद आप आगे बढ़ने की कोशिश कीजिएगा।
और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आप N S C, B S C, mutual fund कुछ भी खरीद सकते हैं। जो चार्जेस वगैरह रहेगा बहुत छोटा रहेगा, मतलब डीमेट अकाउंट तो बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।